दोस्तो नमस्कार क्या आपने भी SSC का फॉर्म भरा था जो की SSC MTS हवलदार का था और आप जब अपना एडमिट काड डाउनलोड करने के लिए वेबसाइट पर जा रहे हैं तो आप देख रहे होंगे देखे स्टाप सेलेक्शन कमिशन की साइट पर हम यहाँ पर आ गए हैं आने के बाद जब यहाँ पर option आता है अपना admit काड निकालने के लिए जिसमें कि हम अपना नाम, date of birth और father name डालते हैं तो हमारा admit काड जनरेट नहीं होता तो आपके साथ भी अगर यह error आ रहा है तो इस error को fix करने के लिए हम आगे एक video बनाएंगे जिसमें कि आपका support बहुत जरूरी है अगर आपके साथ भी कुछ इस तरीक के का हो रहा है तो comment section में comment कीजिए हम आपके लिए इस video का तोड लेकर आएंगे यानि कि इस error को fix जिससे आपका admit card आ जाएगा ठीक है दोस्तों और अभी तक हमारी चैनल को आपने subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe जरूर कर ले मिलते हैं next video में तब तक के लिए goodbye and धन्यवास thanks for watching this video